सुसील मोदी जी सत्ता में 17 सालों तक रहे और जिस चीज का चर्चा कर रहे हैं उन्होंने क्या काम किया है अब तक बताएं वो किस तरह से लोगों को सनरक्षित क्या करते थे ये भी पता है सब लोगों को सुसील मोदी अपने नेत्रित पर सवाल क्यों नहीं खड़ा कर रहे हैं अगर उनमें नेतिकता है तो अपने नेत्रित से सवाल खड़ा करें और पूछे कि नितिन गटकरी जी को आखिर किन कार्णों से उन्हें भारतिय इंता पार्टी के इंद्रिये संसद्य बोर्ट से बिन्ने वाले लोग हैं चुन्ने वाले लोग हैं और चुन्ने और बिन्ने में इनको गल्ती नहीं होती है पूरे बिहार भर में कि इसका निया नाम है बेरोजगार जुमलाबास पार्टी और उस जुमलाबास पार्टी के सबसे बड़े अभी कोई पैरविकार बने हुए ह आरोप परते आरोप चलता आ रहा है रामानंद यादों ने जहां सुशिल मोदी को घेरा सुशिल मोदी कागज पत्तर लेकर आ गए 2017 की कहानी याद किजे वैसे ही लग रहा था और उसके बाद एक एक करके आरोप गिराने लगे लालु यादव राबडित देवी और रामानं सुशिल मोदी जी सत्ता में 17 सालों तक रहे और जिस चीज का चर्चा कर रहे हैं उन्होंने क्या काम किया है अब तक बताएं और वो खुद खनन मंतरी रहे हैं और खनन विभाग से उनको कितना प्रेम रहा ये किसी से बताने कि आप सकता नहीं है और वो किस तरह से लोगों को सनरक्षित क्या करतेता ये पता है सिब लोगों को देखियें की राजनीत भारतियन ठापाटि ही कर सकती है भारतियन ठापाटि जिस तरह से डिक्टेशन की राजनीत पहले करती रही है अब उनका बिहार में चलने वाला नहीं है तो सवाल नहीं उठाएंगे नहीं चलेगा तो आप लोग गलत केज़ेगा तो सवाल उठा रहे तो गलत क्या है सबसे पहले तो सवाल वो अपने सिर्सस नेत्रित पर उठाएं जिनके बारे में पूरा दुनिया जानता है पूरे दुनिया में चर्चा है जो जिनके हम दो हमारे दो की नितियां चल रही हैं और हम दो हमारे दो की नितियों के कारण पूरे देश में आज जिस तरह से आम अवाम परसान है और दो लोग जिस तरह से खुश हैं और दो लोगों के द्वारा क्या क्या काम किया जा रहा है ये किसी से बताने के आप सकता नहीं है गटकरी पे पहुंचा जएगा जाहिर सी बात है राजनीत में आप सिरमौर पर जो लोग आपके हैं जो सनरक्षित किये हुए हैं आपको वो अगर गलत कर रहे हैं और आप कहते हैं कि मैं नितिकवान हूं तो आपकी नितिकता उस समय कहां गुलो जाती है वो गलत कर रहा हूं मैं तो सही कर रहा हूं मैं जनता की आवाज हूं जनता की बात रखता हूं जन सरकार के बुद्धे पर यहां तो असपश्ट है कि जो जनता की सवालों पर कोई सवाल खड़ा करेगा उसको ये सवालों के घेरा में आपके हैं कोई आरोप सही नहीं है आरोप अगर सही होता तो सत्रा वर्सों तक ये मौन नहीं रहते हैं, ये सत्ता में सत्रा वर्सों तक थे और ये बिनने वाले लोग हैं, चुनने वाले लोग हैं, और चुनने और बिनने में इनको गल्ती नहीं होती है, अगर इनके पास कुछ होता तो अब तक कहां से कहां पहुंच जिए होते हैं इसलिए सुसील मोदी जी सत्ता से अलग होने के बाद भारतियनता पार्टी के बादे में एक परचलन चल गिया है पूरे बिहार भर में कि इसका निया नाम है बेरोजगार जुमलाबास पार्टी और उस जुमलाबास पार्टी के सबसे बड़े अभी कोई पैरविकार बने सुसील मोदी सुसील मोदी जब सत्ता में भाजपा थी तो कहां थे किस तरह से थे और किस तरह से उनको आडवानी और मुली मनोर जोसी के सिरेनी में रख दिया गया था और वो आज अपने रोजगार के मामले में कुछ उनका राजनीत में नेत्रिस समाफ्थों किया था उनको कोई भारतिय इंता पार्टी के कारजाले में कभी प्रेस कांफरेंस की हो इन दो वर्सों के सत्ता में ये आप हमको साबित कर दीजिए अच्छा लिए ठीक है इजाज अमद जी का कहना है रोजगार चला गया था वापस मिला है क्योंकि सरकार गिर गई है तो रोजगार मिला है तो काम तो करना होगा इसलिए उल जलूल सवाल उठा रहे है आपको क्या लगता है कि ये जो पूरा परकरन हुआ है और ये जो आर हमार साथ तब तक लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद